Hello guys welcome back to my channel Stock Sense तो आज कोई वीडियो नहीं डाल रहा हूँ मैं iron fly के iron fly के लिए। तो आज हम मेरा Trading Journey और जो मेरा पीएनएल है वो मैं आपको शो करूँगा क्योंकि बहुत सारे यूज़र्स के रिक्वेस्ट आए कि आप मतलब कितना आर ओ आई जनरेट कर किया है आपने पिछले टू साल में जब आप iron fly ये ट्रेड कर रहे हो तो। तो पहले मैं मेरा बैकग्राउंड बता देता हूँ। मैं गौरव हूँ, मैं थर्टी फोर ईयर्स का हूँ, मैं पुणे से बिलोंग करता हूँ और मैं खुद आईटी इंजीनियर हूँ। लेकिन फ़िलहाल हमारा बिज़नेस है फैमिली बिज़नेस तो मैं वो रन कर रहा हूँ होल एंड सोल देख रहा हूँ। मतलब आप सोच सकते हो मैं बिज़नेस करके ये कर रहा हूँ पिछले दो सालों से। तो ये प्रायोरिटी की चीज़ है मतलब आप अपने हिसाब से कर सकते हो कैसा करना है। तो देखिए मेरे stock market में मेरी एंट्री थी 2011 की बात है जब मैं इंजीनियरिंग पास आउट हुआ था। तब तो कोई ब्रोकर वगैरह थे नहीं मार्केट में। रेलिगेयर करके एक ब्रोकर था। आ, उनसे मेरी मुलाकात हुई थी मतलब आ, हमारे यहाँ उनकी फ्रेंचाइजी थी और वो जो है तो मेरे फ्रेंड्स थे तो उन्होंने अकाउंट वगैरह ओपन किया। और फिर आ, मैंने देखा कि आ, मैंने ट्रेड मतलब वो कैसे यूज़ करते इंटरफेस वो भी मुझे पता नहीं था। ये लगभग बारह साल पहले की बात है राइट ग्यारह बारह साल पहले की। तो उस समय तो ब्रोकरेज भी अस्सी अस्सी नब्बे नब्बे रुपए तक था पर ऑर्डर या पर लॉट शायद कुछ आइडिया नहीं मुझे। तो फिर रैंडमली ट्रेड लेता था और फिर लॉसेस तो ऑब्वियसली मतलब प्रॉफिट का कोई चांस ही नहीं था। चार्ट वगैरह क्या है वो तो कुछ मतलब पूछो ही मत, पता ही नहीं था चार्ट होते भी क्या है, ठीक है। मतलब इतना अननोन था ये फील्ड के बारे में। फिर एज़ यूजुअल जब हम नए ट्रेडर्स जो गलती कर बैठे वैसे ही मैंने की कि पेनी स्टॉक्स में मैं घुसा। फिर पेनी स्टॉक्स में मैंने सोचा कि चलो बीस पैसे का, तीस पैसे का, एक रुपये का स्टॉक बाय करेंगे, हज़ार क्वांटिटी आएगी, दस रुपये बढ़ जाएगा तो दस हज़ार होंगे। लेकिन कभी परसेंटेज के बारे में सोचा ही नहीं था कि इतना गेन कैसे आएगा। मोस्ट ऑफ द स्टॉक तो मेरे अभी भी मतलब मैं जब रेलिगेयर का अभी भी स्टेटमेंट देखता हूँ, अकाउंट क्लोज नहीं किया मैंने, उसमें अभी भी है कुछ सारे स्टॉक जो कंपनी डीलिस्ट हुई है, लेकिन होल्डिंग में दिखते हैं वो स्टॉक, कुछ ज़ीरो वैल्यू, कुछ कर नहीं सकते उसका। तो उसके बाद फास्ट फॉरवर्ड 2014-15 ने मैं पुणे में मैंने एक क्लास किया था जो फेमस है बहुत, और आ, शायद ग्यारह बारह हज़ार के आसपास मैंने फ़ीस दी थी, तब की बात है टू थाउजेंड फोर्टीन की बात। तो उन्होंने सिखाया अच्छी तरह से, लेकिन मैं अगर आज के कंपेयर करूँ, आज जो लोग मार्केट में क्लासेस लेते हैं उससे कंपेयर करूँ तो वो मतलब वन परसेंट नहीं, वन परसेंट भी नहीं था, लेकिन मैं नया था तो मुझे वो बहुत अच्छा लगा। ठीक है, वहाँ पे भी कुछ कैंडल वगैरह कुछ कुछ सिखाया नहीं था, सिर्फ चार्ट कैसे खोलते हैं वो सिखाया था। शॉर्ट्स क्या, शॉर्ट क्या होता है, मतलब शॉर्टिंग क्या होती है। फिर उसके बाद मैंने ट्रेडिंग करना चालू कर दिया, मुझे बहुत कॉन्फिडेंस आया, लेकिन एज यूजुअल घर से पैसे लिए थे मैंने। आ, अभी घर की बैकग्राउंड बताए तो मैं almost upper middle class family से हूँ तो मतलब उन्होंने इजीली पेमेंट दे दिया कितना पेमेंट चाहिए आप कर लो ये क्योंकि हमारी भी खुद की इन्वेस्टमेंट है स्टॉक्स में। तो फिर पेमेंट लिया as usual loss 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 and loss उसके बाद मैंने छोड़ नहीं दिया, फिर भी मैं डटा रहा। तो मैंने बहुत बहुत मतलब बहुत वीडियोस देखे, बहुत बुक्स पढ़ी। दिन रात सिर्फ stock market के बारे में ही मैं यूट्यूब पे देख रहा था या फिर कोई स्टडी मटेरियल होगा वो देख रहा था। तो मतलब लाइफ में एक आप ऐसे बोलो कि वही एम था, ऐसे ही मैं चल रहा था, चल रहा हूँ अभी भी। लेकिन बहुत मैंने बहुत सारी किताबें पढ़ी, बहुत सारी वीडियोस देखे, ट्रायल एंड एरर किए, बहुत सारी आ, लोगों को स्ट्रैटेजी के लिए फॉलो किया। लेकिन फिर होता क्या है कि आप किसी को फॉलो करते हो, उनकी स्ट्रैटेजी लेके चलते हो, फिर प्रॉब्लम क्या होता है, आप एक महीना करते हो, छोड़ देते हो। ठीक है, मतलब ये iron fly के बारे में भी बोलता हूँ कि आप फिर क्या करोगे कि ये मेरा iron fly अगर आपने कोर्स करोगे मेरा, तो आप क्या करोगे, आठ सात आठ वीक में जो हैंड होल्डिंग करने वाला हूँ आपके साथ, शायद लॉस भी हो जाए आठ वीक, ऐसा होगा नहीं लेकिन हो जाए मान लीजिए, तो आप क्या बोलोगे स्ट्रैटेजी गलत है। कंसिस्टेंसी एक फैक्टर है कि आपको कंसिस्टेंट रहना है किसी भी एक स्ट्रैटेजी हो तो आपको एट लगभग तीन चार महीने तो वो ट्रेड करनी है। ठीक है, तो ये बात है। तो फिर आ, मैंने जैसे ही फिर ट्रेडिंग करने लगा ये सब पढ़ने के बाद, तो फिर भी मुझे लॉसेस हो रहे थे। तब लीवरेज भी मिल रहा था, ये तीन दो तीन साल पहले की बात है। तो फिर आ, मैं ट्रेड करने लगा, स्ट्रैडल कर रहा था, लेकिन iron fly के बारे में तब भी मुझे आइडिया नहीं थी। आप सच सच बता रहा हूँ, मतलब थी आइडिया लेकिन मैंने कभी डिप्लॉय नहीं किए थे। तो कोरोना पीरियड में क्या हुआ कि चार महीने मुझे अच्छी तरह से मिल गए, मतलब सब बंद था, तो बिज़नेस भी बंद था ऑब्वियसली, तो मुझे कुछ काम था नहीं। तो चार महीने में मैंने इतने स्टडी किया, इतना स्टडी किया दिन रात, मतलब आप मानोगे नहीं कि मैंने चार महीने में एक मूवी भी नहीं देखी। वेब सीरीज़ तो अलग बात है, मूवीज़ भी नहीं देखे, सिर्फ और सिर्फ दिन रात में कुछ सुबह उठा, नाश्ता वगैरह करके सिर्फ मैं ये करने को बैठा था, हाँ क्या कर सकता हूँ, क्या कर सकता हूँ। फिर इन बिटवीन मुझे कोरोना भी हुआ, तो पंद्रह दिन तो मैं पूरा आइसोलेट हो गया, मतलब घर में ही आइसोलेट हुआ था। तो उसमें तो मुझे और प्राइवेसी मिल गई। तो उस समय ये जो स्ट्रैटेजी iron fly, ये फिर उस पर रिसर्च करने लगा। उसके बाद ये स्ट्रैटेजी फिर आ, मैंने स्टडी करके ये स्ट्रैटेजी फिर मैं डिप्लॉय करने लगा। पहले मैं बैक टेस्टिंग किया मैंने, फिर उसके बाद पेपर ट्रेड किया, फिर उसके बाद एक एक लॉट से करने लगा, फिर उसके बाद मैंने आ, फंडिंग अरेंज कर लिया नौ लाख फंडिंग किया। आ, एक जुलाई की बात है one July two thousand twenty one से। फिर उसके बाद से मैं नॉन स्टॉप मतलब फ़र्स्ट जुलाई 2021 से आज डेट है twenty ninth March twenty twenty three non stop मैंने iron fly ट्रेड किए हर एक वीक। ठीक है मतलब वो लगभग नाइन्टी से भी ऊपर चले जाएँगे अभी। तो नॉन स्टॉप ट्रेड किए। उस उन उसके दौरान मैं घूमने भी गया था। आ, मैं बाहर ट्रैवल ट्रैवलिंग भी कर रहा था लेकिन ये सब पोजिशनल स्ट्रैटेजी की वजह से मैं सिर्फ़ प्राइस ट्रैक कर रहा था बाकी कुछ नहीं कर रहा था। तो adjustments तो मेरे मतलब दिमाग में बैठी थी तो मुझे कुछ टाइम नहीं नहीं लगता था कि क्या क्या एडजस्टमेंट करे क्या करे। ठीक है तो ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं बनाऊंगा मैं। तो अभी चलते हैं कि पीएनएल जो सबसे बड़ी बात है वो दिखाते हैं हम ठीक है। ये पीएनएल एंजल वन ये देखिए एंजल वन का अकाउंट है। आ, हम आ, मैं जो ट्रेड करता हूँ मेरी मॉम है उनके अकाउंट में ट्रेड करता हूँ रीज़न बिहाइंड that कि टैक्स बेनिफिट के लिए। तो देखिए ये मैंने सेलेक्ट किया। देखिए 2020 21 में कुछ नहीं था देखिए ज़ीरो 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 ठीक है। उसके बाद ये ये मैं रिफ़्रेश कर देता हूँ फर्स्ट अगर आपको लगे कि ये कुछ है तो मैंने रिफ़्रेश किया ठीक है। एंजल वन का है जो लोग यूज़ करते हैं उनको पता रहेगा ठीक है। फिर हम चलते हैं two thousand twenty one twenty two जब से मैंने एक जुलाई से ये ट्रेड करना चालू कर दिया नौ लाख कैपिटल के साथ ठीक है। देखिए ये एंजल वन का है देखिए रियलाइज प्रॉफिट कितना है ठीक है six lakh eighty thousand net realise तो इतना है ठीक है ये चार्जेस वगैरह ब्रोकरेज तो है। तो देखिए नौ लाख के नौ लाख मेरा अमाउंट था उसके ऊपर मैंने इतना आर जनरेट किया। हाँ और एक भी ये फ़िल्टर में मैं एफ़ एन ओ कर देता हूँ। Six lakh twenty eight thousand मतलब आपको ये नहीं लगे कि मैंने कुछ स्टॉक स्टॉक वगैरह तो मैं स्विंग ट्रेडिंग करता हूँ जो मेरे चैनल पे एक वीडियो है आप देखो स्विंग ट्रेडिंग करके सिर्फ वही स्ट्रैटेजी यूज़ करके करता हूँ तो उसमें भी शायद ट्वेंटी मतलब फिफ्टी थाउजेंड के आसपास स्टॉक में भी प्रॉफिट हुआ था उसी तो वो माइनस कर देंगे। देखिए छः लाख ट्वेंटी एट थाउजेंड और नेट रियलाइज़ इतना है तो लगभग सिक्सटी फाइव परसेंट के आसपास रहेगा ये प्रॉफिट अगर आप देखें नहीं जाओ नौ लाख के हिसाब से ठीक है। और ये पूरे के पूरा iron fly ही ट्रेड कर करके आया है ठीक है। एक दो बार मैंने इंट्राडे ट्रेड वगैरह लिए होंगे उसमें लॉसेस भी हुए हैं इंट्राडे में ज़्यादा करता नहीं या फिर कुछ कुछ में प्रॉफिट भी मिला है तो आ, लेकिन उसका परसेंटेज बहुत कम है आ, इसके सामने ठीक है। तो ये है। आ, अभी चलते हैं देखिए आज ट्वेंटी नाइन्थ मार्च है तो ये फाइनेंशियल ईयर भी ऑलमोस्ट ख़त्म हुआ। स्टॉक के बारे में मतलब एफ एन ओ के बारे में क्योंकि ये लास्ट एक्सपायरी थी दिस फाइनेंशियल ईयर की तो अभी शायद उसका डेटा आया नहीं मतलब आज रात को होगा। मैं पहले ही वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि आज कुछ ज़्यादा प्रॉफिट हुआ नहीं दस बारह हज़ार ही प्रॉफिट हुआ है तो वो ऐड कर लेंगे उसमें बाकी ठीक है। अभी देखेंगे ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू।
ठीक है, देखिए दस लाख नाइन्टी वन थाउजेंड। और आप इसमें देखिए ये जो चार्जेस का पार्ट है, आप बोलोगे इतने ज़्यादा चार्जेस कैसे हैं, ठीक है। रियलाइज गेन तो बहुत कम है। रीज़न बिहाइंड दैट कि मैंने अल्गो डिप्लॉय किया था ये अकाउंट में और कुछ गलतियों के कारण उसने बहुत सारे ट्रेड डाल दिए थे, मतलब एक्सपायर, और मैंने वो अल्गो एक महीने तक चला रन किया था और मुझे पता भी नहीं चला कि इतने ट्रेड बैक, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट नोट मैंने चेक नहीं किए थे, मैं सिर्फ पी एन एल देख के ही समझ जाता था कि कितना प्रॉफिट है कितना लॉस है। ये जब मैंने पिछले जान महीने में जब मैंने देखा तो इतने चार्जेस मुझे, और वो अल्गो लगभग दो दो ढाई महीने रन हो रहा था, तो ये अल्गो की वजह से चार्जेस गए हैं मेरे, ठीक है। तो बाद में मैंने फिर फंडिंग यहाँ से निकाल ली जो अल्गो में है, और जो फिनवाशिया जो है अकाउंट वहाँ पे मैंने ट्रांसफ़र कर दी। अभी अल्गो शायद आ, मतलब मैंने स्टॉप कर दिया है क्योंकि मैं ट्विक्स कर रहा हूँ उसको, तो इसलिए बंद है। और देखिए तो ये है मेरा रियलाइज प्रॉफिट। और ये देखिए मेरा फिफ्टीन लाख के आसपास कैपिटल था, मैंने फिर से कैपिटल डिप्लॉय किया था, नौ लाख था, फिर मैंने शायद छः लाख और डाले तो फिफ्टीन सिक्सटीन लाख के आसपास कुछ कैपिटल था। फिर उसके ऊपर ही मैंने लगभग हाँ ग्यारह लाख के आसपास रिटर्न लाए हुए, जो भी लगभग सिक्सटी सिक्सटी परसेंट के सिक्सटी परसेंट के आसपास ही होता है, शायद अभी कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो ये है अभी जो है वो आपके सबके सामने है। इस ईयर तो पूरा का पूरा जो प्रॉफिट है ये हंड्रेड परसेंट iron fly से आ रहा है। देखो और, और एक बात है कि कैपिटल प्रोटेक्शन ये मेरा मेन एम है, जो मैं अभी कोर्स मैंने बोला था पिछले वीडियो में कोर्स के बारे में, तो कैपिटल प्रोटेक्शन ये मेरा बेसिक एम है। ये जो मैंने ये जो प्रॉफिट आप देख रहे हो ये मैं बहुत एग्रेसिव ट्रेड किया है मैंने, ठीक है। मैं कुछ प्रोटेक्शन नहीं लेके जाता था, जब भी जब लगे हाई हाई वीक्स हो तभी मैं लेके जा रहा था, अभी लो वीक्स चल रहा है तो मैं नहीं लेके जा रहा था, ठीक है। और ये साल तो प्रीमियम्स भी बहुत कम थे, वो भी अलग बात है, तो प्रॉफिट भी थोड़ा कम हुआ है। तो देखिए ट्रेडिंग तो मैं आपको iron fly का कोर्स मैं तो आपको सिखाऊंगा, लेकिन ये पूरा माइंड गेम है कि कितना, देखिए अगर आप ये ट्रेड चल रहा है तो आप उसमें थ्री फोर परसेंट लॉस देख भी सकते हो स्क्रीन पे एम टू एम में, लेकिन पे ऑफ ग्राफ के हिसाब से हमें चलना है। तो इसमें कितनी बार ऐसा हुआ है कि मैंने आ, एक एक lakh loss on screen M to M चल रहा था, जो कि पंद्रह बीस लाख के हिसाब से लगभग फाइव परसेंट था, लेकिन मैंने सिंगल डे में वन लाख रिकवर करके थर्टी थाउजेंड में प्रॉफिट में भी रहा हूँ फायर फाइटिंग करके। वो एक्सपीरियंस की बात है, ऐसा नहीं हुआ कि आप मुझसे सीखोगे फिर आपको इमीडिएटली वो आ जाएगा, ऐसा नहीं है। आप लग जब आप खुद ट्रेड करोगे एटलीस्ट तीस चालीस iron fly आप जब खुद ट्रेड करोगे या फिर वन वन ईयर आप खुद ट्रेड करोगे, तब आपको ये चीज़ें रियलाइज़ होगी कि कैसे कैसे फायर फाइटिंग करना है, ठीक है। मैं यहाँ पे तो बता दूंगा, लेकिन क्या है कि आ, आपको खुद से स्टडी तो करना पड़ेगा, ठीक है। तो यही मैं ये वीडियो में बोलना चाह रहा था कि आप लोगों के सारे डाउट कितना मैंने कमाया, क्योंकि मैं सिर्फ स्ट्रैटेजी डाल के कुछ फ़ायदा था नहीं, तो इसलिए मैंने पी एन एल भी शो किया। फिर से एक बार मैं रिफ़्रेश कर देता हूँ, ठीक है। है देखिए रिफ़्रेश हो रहा है, देखिए। लगे अगर iron fly ये आ, मैं अल्गो अगर ट्रेड नहीं कर रहा होता तो ये प्रॉफिट मैंने इतना प्रॉफिट निकाला रहा था। और हाँ, इसमें मैक्स ड्रॉ डाउन मैंने टेन परसेंट लिया है, मैं ये भी बोल रहा हूँ, वो भी स्ट्रैटेजी की वजह से नहीं हुआ, ह्यूमन एरर के, मतलब मेरी गलती थी, मैंने अलग स्ट्राइक प्राइस चूज़ की थी, सी के जगह मैंने पी चूज़ की थी। उस समय मैं ट्रैवलिंग कर रहा था, कार ड्राइव कर रहा था, मैंने रोड के बाजू में गाड़ी रुका के मैंने ट्रेड लिया था वो, तो वो तो ठीक है, अलग बात है, मुझे मार्च में ही हुआ है, मतलब इसी मंथ में, तो मैं प्रॉफिट में था, मतलब प्रॉफिट में से अमाउंट हो गई है वो, तो इतना कुछ प्रॉब्लम था नहीं। लेकिन मैक्स ड्रॉ डाउन दस परसेंट से पहले मैंने max draw down six seven percent, max to max eight percent दिखा है, उसके मतलब उससे ज़्यादा ड्रॉ डाउन मैंने देखा ही नहीं और हो भी नहीं सकता टू बी फ्रैंक, क्योंकि एडजस्टमेंट फायर फाइटिंग करके हम आ, कैसे भी बाहर निकाल सकते हैं उससे, ठीक है। तो जो लोग बहुत सारे लोगों की क्वेरीज आई थी मुझे कोर्स के रिगार्डिंग, तो ये वीडियो देख के आपको पता चल रहा होगा कि कितना मैंने आर ओ आई जनरेट किया है, क्या मेरी Trading Journey है, ठीक है। तो आ, अभी भी आप अगर ज्वाइन करना चाह रहे हो, क्योंकि मैं संडे से ही चालू करने वाला दो तीन दिन बाद, क्योंकि क्या है कि आ, फिर जितना डिले करते जाएंगे उतना प्रॉब्लम होती जाएगी, तो इसलिए मैंने सोचा कि हाँ फास्ट ये आने वाले संडे को, मतलब सेकंड ऑफ अप्रैल को मैं इस, इसका थ्योरी क्लास लूँगा, जो कि तीन चार घंटे रहेंगे, या फिर अगर किसी को नहीं समझ में आया तो हम फिर से ले सकते हैं, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। और फिर हैंड होल्डिंग आठ आठ iron fly जो है मैं आपके साथ वो ट्रेड करूँगा, ठीक है, क्योंकि डायरेक्टली मैं आपके साथ ट्रेड नहीं करना चाहता, रीज़न बिहाइंड दैट आपको पता नहीं चलेगा कि मैं क्या adjustments कर रहा हूँ, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स है सब, आप चेक करो, अगर कुछ क्वेरी हो तो आप मुझे कॉल भी कर सकते हो, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो सब्सक्राइब करो और लाइक करो, शेयर भी करो ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो। तो ठीक है, थैंक यू गाइस।